स्थ्री शक्ति यूही थमजाए ये वो शोर नहीं, कोमल है, कमजोर नहीं परिवार को दी जिसने बुनियाद बेटी बन कर, बच्पन को किया आवाद बेहन बन कर पत्नी के रूप में दी जिसने जिन्दिगी को एक नई रफदार और जब मा बनी, तो ईश्वर ने लिया उसके अंदर एक नया अफदार कुद्रत ने अगर पुरुशों को बाहू बल दिया है, तो स्थ्रियोब को आत्म बल दिया है हमारे ये शो समर्पित है ऐसी महिलाओं के नाम, जिन्होंने अपने आत्म बल से समाज के अत्याचारों के खिलाफ आवाज उठाई और ये साबित कर दिखाया न डरेगी, न सहहमेगी, न मिटने देगी अपनी हस्ती, समान पर आच आएगी, तो टकराएगी इस्त्री शक्ति स्त्री का साहत, स्त्री की ताकत, स्त्री का जजबा, स्त्री शक्ती को सलाम कर से स्त्री शक्ती, स्त्री शक्ती स्त्री और पुरुष एक दूसरे के बिना अधूरे हैं एक दूसरे को पसंद और नापसंद करने का हाग दोनों को होता है लेकिन कभी-कभी जब स्त्री किसी पुरुष को नापसंद कर जोती है तो विक्रित मान सिक्ता वाले पुरुशों का हैंकार ऐसी हैवानियत का भी रूप ले लिता है। किसी लड़की पर तैजाब फैंक कर उसके चहरे को चलाना अपने अंदर की जलन को शांत करने का कौन सा तरीका नहीं है। यह हैवानियत है। वहशी पना है। तरिंदगी है। अफसोस कि ऐसी हैवानियत का शिकार हुई है। आज की हमारी महमान लक्षमी साह। दोस्तो आएए तालियों से स्वागत करते हैं लक्षमी जी का श्त्री शक्ति.. आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे श्त्री शक्ति के इस मन्चपर. लक्षमी जी आपका दर्द जितना बड़ा है उसे कही ज्यादा बड़ी है आपकी हिम्मत सबसे पहले तो मैं आपको और आपकी हिम्मत को सलाम करती हूँ थैंक यू आप हमे यह बताईए कि आपके साथ यह हादसा कब हुआ यह हादसा मेरा 2005 में हुआ था मैं उस टाइम पे 7th Standard में पढ़ती थी और वो लड़का था जो 32 साल का था उन्होंने मुझे शादी के लिए प्रपोस किया था आप 7th क्लास में था और 7th क्लास में आपको शादी के लिए प्रपोस किया वो मेरी दोस्त थी और उनका ही ब्रदर था और उन्होंने कब मुझे पसंद करना चालू किया कैसे पसंद करना चालू किया मुझे पता भी नहीं चला तो मैंने उनको मना कर दिया और स्ट्रिक्ली कहा कि आज के बाद आप मुझसे कभी बात भी मत करना और मैं आपको हमेश फिर से उन्होंने वही चीज किया लेकिन दस महीं नहीं लगातार वो मुझे परिशान करते थे मला मैं स्कूल जाती थी, स्कूल से आती थी तो बोलते थे, बहुत कुछ कमेंट पास किया करते थे रस्ते में कभी भी पकड़ के थपड मार देना बोल देना कि कहा जा रही हो, यहां क्या कर रही हो तो हर वक्त मतलब वो आपके पीछे पड़े देते थे नज़र रखते थे आप कहा जा रही है, किस वक्त क्या कर रही है 2005 में 19 April कोई उन्होंने मुझसे कहा मैसेज करके कि मैं दुमसे प्यार करता हूँ, शादी करना चाहता हूँ तो मैंने उनका कोई रिप्लाइ नहीं दिया फिर दुबारा से उनका SMS आया, मुझे अभी और इसी वक्त इसका जवाब चाहिए तब भी मैंने कोई रिप्लाई नहीं किया तो ये बाल अपने अपने पैरेंस को नहीं बताई कि यह से जा रहे हैं नहीं मैंने कुछ भी नहीं बताया वो मेरा बैड लग था जो मैंने नहीं बताया दूसरे दिन 22nd April को मैं अवरी डे की तरह ही जा रही थी तो वो लड़का और उसके छोटे भाई की गर्फरिंड में को मेरे घर से ही फॉलो करते वे आ रहे थे कि मैं कहां से जाऊंगी कैसे जाऊंगी मैंने एक red light cross की तो उनोंने भी दूसरी red light cross की फिर मैं आगे बढ़ते बढ़ते गई और वो अचानक से बाइक से आये, आके वो लेडी ने मेरे मूँ पे हाथ रखा, मुझे जमीन पे धका मारा, ग्लास में आसेड लेके आये थे, मेरे फेस में आसेड डाला, और फिर उसके बाद मेरे हाथों में आसेड डाला, और उसके बाद साइड में ग्लास फैक के वो चली इस टाइम मैं बहुत तेज तेーश तड़प अजगे पर तेज चीख रही थी पेर हाथ प पटक रही थी बहुत बुरी तरही तरीके से चीख निंकल रही थी मेरी लेकिन वहाँ पर कोई मदद के लिए नहीं था मैं बहुत बहुत जादा बुरी कंडीशन में थी मुझे ऐसा लग रहा था किसी ने मुझे पूरा उपर से नीचे तक आग लगा दिया इतना मेरा पूरा जल रहा था बॉडी फिर उसके बाद मैं बहुत महाँ पे तडप रही थी बट लेकिन दीरे-दीरे करके क्राउड इखटा होने लगा दीरे-दीरे करके फिर उसके बाद मैंने उनके पैर पकड़े जिनोंने मुझे गाड़ी से भी मारा था उनके मैंने आगे हाथ जोड़े मैंनों से इतना घा कि मेरा फोन दे दो, मुझे मेरे पापा से बात करनी है लेकिन किसी ने मेरी कोई मदद नी की फिर उसके बाद एक अंकल थे वो आये और वो आने के बाद उन्होंने मुझसे कहा कि तुम कौन हो, कहां रहती हो, एड्रेस पूछा मैंने बताया, उन्हें उन्हें तुर्ण PCR को बुलाया PCR मुझे लेके जा रही थी मैं गाडी में ही बैठी थी, जब मैं अपने आपको देख रही थी तो मेरे फेस से हाथ से स्कीन टपक रही थी जमीन पे जैसे कि एक प्लास्टिक की पॉलेथीन को आग लगा दिया जाता है और वो पॉलेथीन जैसे टपकती है जमीन पे उसी तरीके से मेरी स्कीन टपकती जा रही थी और मैं अपने आपको ऐसे देख रही थी और मेरे को ऐसा लग रहा था मेरा फेस बहुत बढ़ा हो गया है और मेरे बॉडी पे मेरा फेस बहुत बोज है ऐसा फील हुआ मुझे और मैंने तुरंट उसी टाइम पे अपने पापा को फोन लगाया मैं पापा पापा करके चिला रही थी वो समझ नहीं पाए लेकिन पुलिस ने फोन लिया और कहा कि आपकी बेटी का एक छोटा सा एक्सिडेंट हो गया है आप राम अनोहर लोया हॉस्पिटल आजएए मैंने अपनी लाइफ में कभी हॉस्पिटल नहीं देखा था भी होश होगई होस्पिटल देखके लेको गये मुझे स्टेचर से तो मेरे उपर 20 पालटी पाने डाला गया और असके बादlaw मेरे पापा मम्मी आए मेरी मम्मी की तो हालत बहुत खराब होगी मुझे देखके और उसके बाद मेरे जब मेरे पापा है और उन्होंने मुझे गले लगाया, उनकी पुरी शर्ट जल गई थी, बीस बाल्टी पानी डालने के बाद भी, और इसके बाद डॉक्टर ने कहा, कि 48 गंटे गा टाइम है, कि मतलब कुछ चांस नहीं है, 45 परसंट बंद था, बहुत सीरियस कंडीशन थी मेरी आइसियू में तो नहीं रखा था, अमरजंसी में मुझे रखा गया था, बहुत जादा आँखों का कुछ पता नहीं था, क्योंकि लेफ्ट वाली आई में मेरे एसे एक बून चला गया था, लकली मेरी आखे बच गई, एक तो मेरे शरीर में नस नहीं मिलती है, बहुत मु जूज के, बहुत ही पेइनफुल था वो वक्त मेरे लिए, और फिर उसके बाद काफी कुछ हुआ, वहीं से मेरा एक स्ट्रगल स्टार्ट हुआ था, वहीं से बहुत बढ़ा स्ट्रगल था वो मेरी लाइफ का, मैं जब धाई महीने के बाद अपने घर गई, प्रापर मेर मेरे घर में शीशे, फ्रेम, सब कुछ हटा दिये गए थे, मुझे फोटो शूट का बहुत शूग था, मेरे पापा ने अपने कैमरे भी बेज दिये थे, हटा दिया बिलकुली, तीन कैमरे थे उनके पास, सब कुछ घर का बदल गया था, कैसे मोका मिला आपको शीशे में अचानक मैं शिरीन आउंटी है, मेरे पापा की बॉस, मैं उनकी घर गई थी, और उसके बाद ना अचानक से मैं वाश्रूम गई थी, तो मैंने अचानक अपने आपको देख लिया, मैं हिल गई थी, बट उस टाइम पर मैंने कुछ ऐसा किया नहीं, बस मुझे ऐसा लगा म मतलब क्या मैं ऐसे नहीं जी सकती इस चाहरे के साथ, क्या हो गया यह मेरा, मैं बहुत पागल जासी होगी थी, उन्होंने इतनी हिम्मत दी, लेकिन मेरे पापा ने मतलब एक एक वर्ट बोला, चो मुझे आज तग उनका वो शब्द इतना याद रहता है, उन्होंने मुझ मुझेन ही मुम्कीन है, और उसके बाद उन्होंने कहा कि तुम एक दिन देखना बहुत आगे जाओगी, बहुत अपर जाओगी, देख लेना तुम, अपने आपको हिम्मत दो, मजबूत करो, कुछ करके दिखाओ, बट उसके बाद मैंने हिम्मत की और उसके बाद आपर ए जाओगी, इसलिध Strategyा, बहुत हिम्मत दिखा याबने , इखे कि ए किना, आपने अपने जो हिम्मत दिखाइ इस वक्त, जिस हिम्मत सा अपने काम किया हि, इतनी हिम्मती लड़का क्या हि इतने हिम्मती बाद की मैंने शायद अभ ही तक अपनी जंदी इमेने लेखिया, उस कि मेरे मदलब फैमिली ने पूछा, मेरी लॉयर ने पूछा और समने उसे पूछा कि लक्षमी तुम क्या सोस्ती हो तो मैंने उन लोगों से यही मैंने बोला क्या एसिट बिकना बंद नहीं हो सकता है तब जाके हम लोगों ने सुप्रीम कोट में एक प्यायर डाला और की पाल के बाद सुप्रीम कोट से रिजलेट आया लास्ट यर değiş리 को कि ऐसे खुल्याव नहीं बिक्के गा और जो भी लेगा उसके पास लाइसेंस होना चाहिए और जो बेचे गा उसके पास भी लाइसंस होना चाहिए, जो भी 18-!!" प्लस होना चाहिए, जो भी 18- Kenneth अ क्या पर कोशिश करी और और एसेट को मार्किट में आने से बन करा दिया बहुत बड़ी बात है और आज भी आप लड़ रहे हैं उनी लोगों के लिए कि ऐसा कुछ नी होना चाहिए लक्षमी ची बात बताईए इस देश्चत से बाहर आने में आपको कितना वक्त लग गया अम मैं मैंटली बहुत डिस्टर्व हो जाते हैं क्योंकि उस वक्त में ऐसा होता है कि जो रिष्टदार होते हैं जो दोस्त होते हैं सब लोग साथ छोड़ देते हैं एक इतना बड़ा स्ट्रगल था मेरे लिए कि मैं इतना जाधा हर तरीके से तूट गई थी लेकिन फिर भी खेल खेला खूदना हर चीज मम्मी पापा मेरे साथ करते थे मैं एक बच्ची बन गई तो वो भी मेरे साथ बच्चे बन गए थे वो इतना जाधा मुझे सपोर्ट करते थे उस चीज से धीरे धीरे करकी निकली और फिर कहा गया कि लक्षमी कुछ करो तुमें कुछ करना आगे चलके हामे कुछ हो जाएगा तो कम से कम तुम भूके नहीं मरोगे जब मैं स्टीचिंग क्लास भी जा रही थी तो मैंने काफी टाइम तक बुर्खा पहन के मैं गई क्योंकि इतना खराब मेरा फेस था लोग देखते क्या वो करते उसका भी काफी फरक पड़ा था मे जो कि वो तुमारे लिए अच्छा होगा तो ब्लैकबोड वगरा देखने के लिए तो मैंने का ठीक है मैंने वो वेर करना स्टार्ट किया तो मुझे काफी एजी भी हो गया था उसे पहन के आप यह बताईए कि आप जिस तरह से बुर्खा पहन के भार निकलती तो ऐसा क्य मैं अपने ड्रेस के लिए भी बहुत थैंक्फूल हूँ क्योंकि ड्रेसी से भी बहुत हिम्मत मिलती है मैं जब पत्याला वेर करती थी तो मुझे एक अलग फीलिंग आती थी मुझे अच्छा लगता था मुझे ऐसा लगता था कि उना मैं फेस उपन करके चलू मेरे काफी पत्याइर लॉइन दृट अधेरा भी हैर लॉड थै मेरे बाल बहुत काट दिय गए थे और बाद मेरे हैर काफी लमब हो गय थे तो मुझे लगता था कि मुझे निकलना चाहिए तो मैं निकलने लगी और मुझे अच्छा लगने लगए लोग बोलते थे तो उनकी बातों तो मैं नेगिटीव में नहीं नहीं लेती थी और जो बोलता था कम से कम मेरे ध्यान तो रखता था वो इनसान तो मैं हमेशा ही उनके लिए भी मैं मतलब जितनी भी हमारे सोसाइटी के लोग है उनके लिए भी बहुत जादा थैंक्फुल हूँ क्योंकि ना वो मुझे नेगिटीव करते और ना मैं पॉजिटीव होती सही बात अब ये बताएए कि जिस दरिंदे ने आपके साथ ये हरकत की उसके खिलाफ क्या एक्शन किया गया क्या किया आपने उसके अगेंस्ट कौन से कदम उठाए 2005 में ये केस हुआ था जाड़े नौसा लो गया मेरे केस को अभी लड़का अंदर है तो इस इस फाइट को लड़ने में आपके साथ किन-किन ने आपकी बहुत मदद की या किसने आपको सपोर्ट आपके पेरेंस आपके साथ है लेकिन और कौन था मेरी लौयर है जो उनोंने मेरी कभी लड़ाई लड़ी लेकिन नने कभी भी मुझसे पैसा नहीं लिया और मेरी श्रीन आउंटी है उनोंने मुझे बहुत सपोर्ट किया यही लोग हैं जिनोंने मुझे सपोर्ट किया otherwise government की तरफ से मुझे कोई ना कभी support आया है और ना कभी आया था ऐसे लोग तारीफों के काविल हैं जो निस्वार्थ भाव से लोगों की help करते हैं जब हमें एक मदद की जरुरत है उस वक्त जो काम आता है वही इनसान है वही दोस्त है अपराद के खिलाफ आवाज ना उठाकर दरसल हम उस अपराद को बढ़ावा ही देते हैं पर लक्षमी जी चुब बैटने वालों में से नहीं थी वो बाहर निकली और ना सिर्फ अपने उस अपरादी को उन्होंने सजा दिलवाई बलकि ऐसे हाथसों का शिकार हुई तमाम लड़कियों के लिए वो एक बिसाल भी बनी दोस्तों लक्षमी जी के जजबे के लिए उनके होसले के लिए एक बार जोड़दार तालिया आपने जो कैम्पेंज जॉइन किया था Stop Acid Attack उसकी शुरुबात कैसे हैं? 2013 में Stop Acid Attack कैम्पेंज से जुड़ी और मैं जो करना चाती थी वो सब मैं नहीं अकेले कर पारी थी क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग थे जो दबाव डालते हैं कुछ नहीं करने देते हैं फिर मैं ऐसे चार लोगों से मिली जिन्होंने ये कैम्पेंज स्टार्ट किया और वो बहुत यंग परसन थे और वो लोग Stop Acid Attack कैम्पेंज उन्होंने स्टार्ट किया था 8 मार्च को मैंने कभी भी अपने लावा कभी भी किसी Acid Attack survivor को नहीं देखा था जब मैं उस कैम्पेंज में 19 में को गई उस तरहीं पर छाओ लाउंच हुआ था एक और जो NGO है आज हमारा वहाँ पर मेरे लावा 5-6 survivor और थी किसी की आँख नहीं थी, किसी की एक आँख नहीं थी Last year Supreme Court का decision आया था काफी time के बाद क्योंकि जब मैं साह से मिली थी तो उसके बाद जब सारी लड़कियां मिलके ये नहीं था कि लक्षमी का case है तो हम नहीं जाएंगे सारी लड़कियां जाती थी प्रोटेस्ट करती थी Supreme Court के सामने तब 9 जुलाई को हमारे लिए first था तब हम लोग गये तो Supreme Court ने उस दिन कोई judgment नहीं दी उसके बाद Supreme Court ने 16 जुलाई को government को फटकार लगाई कि साथ साल से ये case चल रहा है और इस पे कुछ भी नहीं हुआ है मुझे अभी और इसी वक्त में मुझे चाहिए लिस्ट आउट करिये कि क्या होना चाहिए और वहां पर फैसला सुनाया गया तो उस दीन तो नहीं सुनाया गया लेकिन 18 जुलाई को government कैसे ना कैसे करके एक कुछ भी statement बना के लिया और उनको दे दिया कि acid मतलब बन नहीं हो सकता यह नहीं हो सकता वह उन्होंने जो भी कुछ था लेकिन फिर Supreme Court का यह डिसीजन रहा कि acid इतने एजली खुले आम नहीं बिख सकता और वही पर उन्होंने बैन लगा दिया अगा दिया अगर गटनाय और हाथ से सब की जंदेगी में होते हैं लेकिन सब इन हाथ सों का इन दुरघटनाओं का सामना नहीं कर पाते हैं हमेंसे कुछ ऐसी लोग हैं जो इन दुरघटनाओं से और इन हाथ सों से बहुत हिम्मत से लड़ते हैं और उनसे आगे निकल जाते हैं खुद रोशनी देखते हैं और दूसरों को भी दिखाते हैं लक्षमी एक ऐसी लर्की है जो बहुत ही नेक काम करने जा रही है और बहुत ही हिम्मत से उन्होंने अपनी जिंदगी के बड़े से बड़े परिक्षा को बहुत ही अच्छे तरीके से सफलता से पार किया है इस मुहीम को लक्षमी जी ने अपने नाम से ही नहीं, अपनी जिन्दगी से भी जोड लिया लक्षमी जी, इस कैम्पिन से जुड़के आपने क्या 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 कदम उठाए बहुत सारे क्योंकि अवेर्नस की बहुत कमी थी और acid attack को लेके कोई काम नहीं कर रहा था, acid attack कभी कोई मुद्दा ही नहीं था लोग जानते ही नहीं थे कि acid attack के बाद survivor का क्या होता है उसको acid attack survivor को बस एक victim बना के रख दिया जाता था और उसके साथ victimize किया जाता था लेकिन आज के time में हम लोगों का stop acid attack campaign है फर्स्ट कदम हमारे यही होता है कि जब भी कहीं पर भी acid attack होता है तो हम लोग तुरंट वहाँ पर जाते हैं और जो भी हमें मालूम है कि शुरुआती दौर में कि treatment के कितनी जुरुरत पड़ती है और ये सारी चीजे हम लोग वहाँ पर चाहे हमें करें में दोस्त है रूपा रूपा इस टांप फैशन डिजाइनर है रित्तु है कार्ड डिजाइनर है हम लोग हमेशा ड्रीम्स को follow करते है हम लोग यह नहीं जैसे की सपोज मुझे सिंगर बनना था नहीं तुम सिंगर नहीं बन सकती ओ यह वाला काम नहीं है हमारे दर, तुम्हें जो बनना है, तुम्हें पूरी आज़ादी है, मतलब आप हार नहीं मानते हो, आप अपने सपनों को जीते हो, बहुत बड़ी बाद, अच्छा लक्षमी जी ये बताईए, ऐसे बिकने बंद हुए हैं मार्केट में, ये सब जानने के लिए आपने कोई क जाके एसेड खरीदा है, मुझे बहुत अराम से पंदरा रुपए का एसेड मिला है, और लोग कहते हैं कि वह वाला एसेड बहुत इजी होता है, उससे कुछ नहीं होता, बेलकि जो एसेड मैंने खरीदा, उसको जैसे ही मैंने जमीन पर डाला, वो जमीन पूरी नीली पड गई थी, और उसका जो धुआ था, वो बिल्कुल आँखों में जाके साइड इफेक्ट हो रहा था, उस धुए से, हम लोग क्या कर रहे हैं, मुबाइल फोन से ही, हमें नहीं चाहिए कि कोई छोटा क्यामरा हो कुछ, मुबाइल फोन से ही हम लोग जाते हैं, दुकानों में और अपने उसको जेब में रखते हैं, और उसकी बाद हम लोग दुकानदारों से कहते हैं, कि हमें आसेड चाहिए, वो एक फुटेज हमें मिलता है, वो लोग देते हैं, हमें कहीं पॉजिटिव आंसर मिला है, कहीं नेगेटिव आंसर मिला है हम लोगों को दोस्तों ये जानकर बड़ा ताजुब होता है कि सुप्रीम कोर्ट का जज्जमेंट होने के बाद के खुले हम एसेड नहीं मिलेगा उसके बाद भी इस तरीके से विक रहा है अच्छा लक्षमी जी इस कैंपेंट से किसी को जुड़ना हो वॉलिंटेर करना हो तो वो तरीका क्या है अभी हम लोगों नहीं खुदी एक वेबसाइट बनाई है पल्टन.in वो बहुत इजी हो गया है वॉलिंटेर के लिए कोई आता है कोई सर्वाइवर के दोस्त बन जाता है कोई आके हमें ग्रैफिटी में काम करता है कोई वेबसाइट में काम करता है बहुत सारे काम है जैसे रूपा फैशन डिजाइनिंग कर रहे है तो उसके साथ आगे कोई जुड़ गया है, काम कर रहा है हर चीज है, सारी चीज है मैं हमारी जनता से यह अनुरोध करना चाहूंगे कि इस वेबसाइट पर जाए और ज़्यादा से ज़्यादा इस कैम्पियन से जुड़े Stop Acid Attack, Voluntary करे और आप जो भी कर सकते हैं, जैसे भी कर सकते हैं, help करे दोस्तों, ऐसी बहुत सी Acid Attack Survivors है जिनको लक्षमी ने दोबारा से जिन्दगी जीने की हिम्मत दिलाई आईए, ऐसी ही दो सहासी Acid Attack Survivors से आपको मिलवाते है मेरा नाम रूपा है, और मैं यूपी की रहने वाली है मेरी स्टेप मदर ने मेरे प्रैस रटाइक किया था कारण ये था कि वो मुझसे ना बच्पन से जलती थी जब अधिये देरे बढ़ी उन्होंने मुझे मारना पेटना सुरूसी परेसान रखा था कि अधिया था था, सबना मेरे पता था भर्लेस, अगरो किसी से क्याती थी तो मारती थी मुझे सोते सहमेन, अगन मेरे पतिजाब ड़ डाल दिया जब मुझे तिजाब के वारे में कुछ भी ने पता था तो मैं सोची कुछ ऐसी डाला है, ठीक हो जाएगा, लेकिन यह नहीं पता था कि मुझे इतना कुछ हो जाएगा, इतना सब पदब जाएगा. यहाँ पर बहुत लोगों का सपोर्ट मिला है मुझे, बहुत लोगों ने हिम्मत दिया है, अपना पन दिया है, जो कि मुझे अपने परिवार से कभी नहीं मिला. मुझे बहुत ध्याएगा, इतना हूँ हो गया आपस में प्यार कि हम भार भी गूमने एक साथ जाते हैं, भार जाके इंजय करते हैं, और मस्ती भी करते हैं, जो की मैं पहले नहीं करती थी. और मैंने लगा तर महाँ पर साथ महीने सिलाई सी कि फिर तीन महीने में मतलब साथ की आट ड्रेस मैंने बनाई है एक तो युएस गई है युएस में एक लेडिस के लिए ओर राया था वो मैंने शिल के भेजिये और मुझे फैसंड डिजान देगा शुट मेरा नाम रित्तु है, मैं हरियाना रोतक से हूँ मैंने वोल्ली वोल स्टेट लेवल तक खेला एलेवन क्लास में पड़ती थी 26 मही को मेरे बबा के लड़के ने मेरे उपर अटेक करवा दिया और अवो जेल में है, और भी चार पाज उसके साथ है अटेक के बाद मेरा रोतक पीजी आई में ट्रिक्मेंट चला दो महीं में बहुत पेंफुल था वो टाइम इतना पेंफुल था जब मेरा फर्स्ट ऑपरेशन हुआ एक महीने तक दिन रात मैं सो नहीं पाई थी क्योंकि इतने जादा जखमते की भर नहीं पा रहे थी मेरी गलती नहीं थी जब मेरे साथ ऐसे हुआ और जब मैं च्हाओ में आई थी तो मैं फेस कवर करके आती थी और भी सब को देखके लख्शमी दीदी को रुपा दीदी को और भी सर्वाइवर थी इनको सब को देखके और मैं फेस ओपन करके चलती कहीं भी जाती तो बिंदास होके फिर से जब और अपरेशन वगारा कंप्लीट हो जाएंगे तो एक बार तो मैं जरूर जाओंगी खेलने के लिए और भी सर्वाइवर हैं जो भी तक सामने नहीं आई हैं मैं उन तक ये मैसेज पोचाना चाहती हूँ कि अपनी लाइफ में सामने आए और जिंदगी जिए और अपनी लाइफ में फाइट करें ये कैसा वैशीपना है? कैसी दरिंदगी है ये? नफरत की कैसी इंतहा है जो इंसान को जानवर बना देती है जो कुछ लक्ष्मी, रूपा और रितुने साह है, भगवान ना करे। अगर हमारी बेटी या बेहन को ये सहना हो तो हम पर क्या बीतेगी, हमारे परिवार पर क्या बीतेगी। स्थ्री शक्ति, स्थ्री शक्ति वेलकम बैक टु स्थ्री शक्ति, ये दरिंदी की बंध होनी चाहिए, और ऐसी सोच सिर्फ हमारी नहीं, समाज के और भी कई लोगों की है, इस वैशियाना जुर्म के बारे में जब खुद लक्ष्मी ने लोगों से बात की, तो आईए देखते हैं, क्या सुनने में आया? देखते हैं, मैं भी मैंने आपके मूर से फुछ सुना, आई हथशार आपने होला है, हाई यह भई है, इसके वपर तेजार, हाई, मैं लख्षमी, मैं एक आपके वाय कोई गारी हो हुआ हुआ है अब आपने मोला बात पर शर्कियों दो मिनदीं के लो डोही ने पर नवे जो मिने क्वाइब करें कि दूजिए चाली ज़िए, टुरूपकर चाली है सून तो डीज एक किनाएग अब को नहीं लगता है हम लोग कभी किसी पूपलेक में अब लगता है शाहर आप लोग को अब लाइस फील होता हो का है स्पूपलेक प्लेक में का दीम इतना बड़ा अभटन बोलते हैं इसके बार इतना गॉंफरेंट के सार बाहर पुरा हम लोग के जिससे फूर यह देख बहुत अच्छा है पग्मान ने उमेंस के लिए हम लोग रेस्पेक्ट पाएं इसले नहीं कि जो मर्थ है अगर वो जनुएन मैं है तो वो कभी भी ऐसे लड़कें जब कभी ऐसा नहीं कि जो मैंनों यह फिर जो कि हूँ अलवेज रिस्पेक्ट और मेंस बहुत है आपकी इमतों बहुत एड़मेर करती हूं और सलिट करती हूं कि आप ऐसे फाइट करें और करते रहा हैं आपकी साथ है थाइंक यू सो फ़ज बहुत आपने फर्स टाइं जब ऐसे फेस को देखा हूँगा तो आपने क्या सोचा था एक पुरुस होने के नाते मुझे खुद पर सर्मारी थी हम ऐसे देश में जी रहे हैं जहां पर और और ओरतों को इस द्रिश्टी से देखा जा कुछ लोग तो बात ही नहीं करना चाहते हैं वो पुसते क्यों क्या मैं अगर उनको बता भी रही हूँ कि मैं कॉल हूँ किस वजे से बात करना चाहरी हूँ बड लेकिन उन्हें कोई लेना देना नहीं है उन्हें कोई बात महीं करना है या आप सब लोग देख रहे हैं लक्ष्मी जी की मम्मी, राधा जी पर राधा जी, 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 समाल अपने आपको बहुत जादे कंट्रोल कि और उस्टमी लचमी बहुत जादे बूरी कंदिसन में थी कि मैं खुद को नहीं समझ पारे थी मुझे ऐसे नहीं लग रहा था कि मैं घुद को मैं जीओंगी या नहीं जीओंगी ऐसे लगता है कि मतला मैं एक पांगल टैप की ह अपने बहुत बड़ी अगनी परिक्षा को पार किया है हम सब आपको इस वात के लिए इस होसले के लिए साहस के लिए सलाम करते हैं जिस हादसे के बाद लड़कियां जादा तर सुसाइट करने की सोचती है उनको जीने की कोई तमना ही नहीं रह जाती ऐसे में आज वो लक्षिमी को देकर उसकी हिम्मत को देकर जी रही है कितना फकर होता आपको पनी बेटी है आपको ज्यादा फकर होता है मुझे और मैं जादी, अब कि अऊटे ंद्वी पीलड़कियां गर्षिमी उसे बहार लेका ले ही हूँ इमेरे बेटी है की हमारी सारी बेटीी ओने जय को वो दोने जो लड़कियों के साह्त वह उपने हिमत नहार है। अब मैं हमारी स्टूडियो में बैठी जन्ता से ये उनको मौका देना चाहूंगी अगर उनके दिल में कोई सवाल है या वो कुछ जानना चाहते है तो वो लक्षमी से पूछ सते है आपका नाम बताईए और मैं मेरे नाम सिद्धी है मैं लचमी जी से पूछना चाहते हूं कि अगर हमारे सामने ये हाथा होता है तो हमें फोरन क्या करना चाहिए सबसे पैला ट्रीटमेंट यह है कि आप जितना हो सके उनके उपर पानी डाले जितना हो सके और जिस अंग पे डला है अगर फेस पे डला है तो आप उनके फेस पे डिरेक्ट पानी मध डाले उस जगे को जुका के और जितना हो सके उतना पानी डाले ये सबसे पैला के लिटक एक अजय वे देखेगा पर आदा बॉटल में पानी दाला गया था तो यहां पे दाला गया वो पानी बहर के और वो सीथे यहाँ आ गया तो ये पानी के वज़े से जला है? ये पानी के वज़े से जला है, इतना खतरनाक. तो इसलिए मने कहा है कि हमेशा मेरे फेस capacity डाला था, तो मुझे अगर जुका के पानी डाला होता है, तो मेरे किसी भी अंग पर नहीं जाता वो सिर्म उधर से… तो यह जो आपका हाथ जला है, यह सब पानी की वज़े से ही? नहीं, यहाँ पर डाला है जानमूझ कर क्या सरी डाला है और अगला सवाल किसका है, कौन पुछना चाहते हैं? अगर हम लड़कियों कोई लड़का बार बार परेशान करें तो हमें क्या कटना चाहिए? सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि आप अपने पेरेंट से बात करें, अगर वो कोई एक्षन नहीं लेते हैं, पुलिस भी बोल देती है, कि तुम मत निकलो बहार, मत ऐसा करो, पुलिस भी मना कर देती है, तो बहुत सारे हेलपलाइन नंबर है, विमन हेलपलाइन नंबर आ तो अभी इंपॉर्टेंट यह है कि बच्चों से ज़्यादा काउंसलिंग पेरेंट्स की होनी चाहिए, क्योंकि जो उनकी सोच है वो बदलनी सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, तो आपको काउंसलिंग की सबसे ज़रूरी है, और आप ऐसा भी गर सकते हैं, अपने इसको बताईए सबसे पहले, अगर आप बता देंगे तो ऐसे बहुत से हाथसों को हम रोक सकेगे, हम लोगों ने अभी एक पेपर स्प्रे लांच किया है, और पेपर स्प्रे पॉकेट में भी आप रख सकते हैं, अपनी सेफटी के लिए उसको, अगर आपको लगता है कि स अपने से कौन है जो लक्षमी से बात करना चाहते हैं, जी, मेरा सवाल अंटी जी से है, मौन से पूछना चाहूंगा, एसे अपरादी को सिर्फ दस साल की सजा, क्या आपको लगता है यह उसके लिए काफी है, उसे सजा काफी मिलना चाहिए उसको, जिन्दे की लिए सजा म मिलना चाहिए और मुझे तहा ऐसे लगता है कि उसे ए फ़ा至 मिलना चाहिए, जब उन्हें बहुतर चलेगा कि दर्द क्या होता है, मैं भी दर्द से जलड़ी हूँ, यह भी दर्द इसे फ़ी दर्द होता है, वो भी इंसान एक, जैसे के सकता हूँ, उसे सुम्हों गोट क होता है तो शुरुआत में लड़की भी यही बात कहती है कि जो मेरे साथ हुआ है वो उसके साथ भी हो लेकिन उसमें और हम में कोई फर्क नहीं रजाएगा मैं कानून और गर्मेंट की बाद में बात करूंगी सबसे पहले मैं बात करूंगी अपनी सुसाइटी के अपने समा वह वही था जिसको मैं भाई बोलती थी उसने कब अपना नजरिया बदला अगर्शिकली हमें सोच बदलने की जरूरत है जो हमारी जो मेंटालिटी है वह बहुत खराब है उसको सच में बदलना चाहिए और रही कानून की बात रही 10 साल की बात फास्ट्रेक कोट बनना चा सथ होना पड़ेगा वरना कानून मेरे केस में चार साल के लिए सिरफ उन्ह intelligent गया और उसके बाद 10 साल की सजा ऐसे में बहुत सारे मेरे केस में ऐसा हुआ है उस हुए इस बीच में और बियू से सारे जो केसिस हैं अभी के केसिस में हुआ है 326 जो एक्ट लगे हैं उसके मुताबित अब बेल नहीं मिल सकती है अब बेल भी नहीं है आप 10 साल के लिए आसिड अटक पे गए अंदर तो लक्षमी की बात से मैं ये बोलना चाहूंगी हमारे समाज को ये अनुरोत करना चाहू अगर आप में से किसी भी महिला ने जुर्म और अत्याचार के खिलाफ आवाज उठाई या फिर समाज में सुधार लाने के लिए कोई भी कदम उठाया है तो आप हमें जरूर लिखिए हम आपको इस्त्री शक्ति के मंच पर बुलाएगे और हमारा पता आपकी टेलिविज के लिए ब्रेक के बाद हम लक्ष्मी को देंगे उनकी जिन्दगी का एक बहतरीन सप्राइज और क्या है वो सप्राइज आईए देखते हैं इस छोटे से ब्रेक के बाद मेरा पहला इंप्रेशन लक्ष्मी का था जब मैं उसे पहली बार मिली एक बहुती सौफ स्पोकन हस्मुक लड़की वेरी वेरी स्पॉंटेनियस हम बात करने लगे बात करते गए करते गए लेकिन कुछी देर में मुझे एक अलग टाइप की शक्ति का हिसास हुआ यह वो शक्ति थी जो कठिन परस्थितियों से निकलती है मैं इतनी प्रभावित हुई कि मैं लक्ष्मी से बोली क्या वो मेरी म्यूस बनेगी लक्ष्मी तुरंद मान गई और मैं एक कलेक्शन उसके इड़गिर्द उसके औरा को लेते वे मैंने एक कलेक्शन बनाना शुर नाम है जिन्होंने म्यूजिक को दिये कई नए आया इंडिया में हिंदी पॉप म्यूजिक शुरू करने से लेकर क्लासिकल फ्यूजन का ट्रेंड लाने वाले रीमिक्स की मस्ती से लोगों को जुमा कर टीवी जिंगल से दर्शकों को हसाने वाले दोस्तों आईए तालियो से स्वागत करते हैं हमारे आज के महमान लेजली लूइस जी का लेजली जी बहुत-बहुत स्वागत है आपका इस त्री शक्ती के इस मंच पर मैं बहुत खुष्या कि मुझे चांस मिलना लख्ष्मी से मिले लख्ष्मी जी आपको कैसा लग रहा है आज यहां लेजली को देख कर यह स्पेशली आप से मिलने आए है मुझे बहुत कुशिय हो रही है और मैं धीरे-धीरे करकर बोलोंगी क्योंकि मैं उनको देखके ही बहुत अंदर से ही बहुत ज़्यादा हैप्य हूं तो मैं इतना ज़्यादा नहीं बता पारी हूं और मैं बहुत धीरे धीरे करके बता पाऊंगी तो मैं अपने खुशी को जाहर करोगी अच्छा लेजली जी जैसे कि आप जानते हैं लक्ष्मी जी एक एसिड अटैक शर्वाइवर से एक एसिड अटैक फाइटर बनी इन्होंने अपने मुझरिम को सजा दलाई और अपनी जैसी कई लड़कियों के उनके हक के लिए यह फा तो उनको महसूस है कि यह क्या होता है, हम समघ्जते निहीं हम जो कहते हमको बतादे तो हम समझते है लेतों को बतानी आसे डर्क क्या है? अज बढ़ नगता है कि ऐसे लोग जैसे लग लाक्ष्मी ने यह स्टार्ट किया है कि हम अवेरनेस इसके आगे बढ़ा है लीगल सिस्टम को चेंज करें कि एसेड बैं करा है तो I think it's commendable, it's fantastic तो लक्षमी जी आप कुछ कहना चाहेंगी लजली जी से मैंने कभी अपनी लाइफ में मैं आज 24 एज की हूँ और मैंने आज तक सिंगिंग नहीं सिखिया तो मुझे सिंगिंग का ABC नहीं मालू मैं तो आप मेरे स्टुडियो में आजाएंगी एनी ताइम ये वेल्कम देखो आपको तो किदब ओपन इंविटेशन है मैं तो यह तो कहती है कि मुझे सिंगोच मुझे लगता है कि इंडियो में बहुट का टालें और जो टालें एक तो दबा हुआ है कि बहुत से पैंटेशने उनकी बच्चों को एक तरह तरीक एसे सोछा कि उनको स्टरी करा है यह बनना एट करना जरी बनाई दॉक लिए मुका मिल जाता है अधर्वाइस मैंने आस तक कहीं प्रोफेशनली ने गाया ना मैंने सीखा है और मैं हमेशा मैं यही सोचती हूँ कि मैं कब मलब कहते हैं कि सबसे ज़्यादा उमारे अंदर जो एक चीज पाने की चाहद होती है वो मेरे अंदर यही है कि कब मैं संगीत को पाऊंगी तो मैं आपको एक एक आइडिया देता हूँ अब आप मेरे स्टूडियो आईए मैं आपके लिए गाना कंपोस करूँगा और आप वो गाना गाईए और वो हम पब्लिक के सामने रिलीस करें क्या बाद एक से दीव एक से दीव पक्का और मैं बहुत ज़ादा खुश हूँ इस बात को लेके और आपने मुझे मुझे ही मुझे मुझे लिए और मैं जरूर हूँगी मुझे यह नहीं पथा कि किम अपोस किसे कहते हैं कंपोस करना क्या होता है तो आप मुझे इसके बारे में एक बार बताइए यह मुजिक चंपैसिन लिए गाने का जो जैसे स्टोरी होता है तो एक नोट्स मुजिकल नोट्स जो कैसे ज़दे जाते है और त्यून जो बनता है वो पंपैसिशन हुता ए मैंने सोचा कि मैं एक पुराना पॉमपैसिशिशन मैं आप तो लक्षमी, यह गाना मैंने सोचा कि तुम्हारे लिए में गाओं क्यूंकि मुझे भी रगता है अब तक तुम परी हो पहली थी, अब भी है, यह जो फिजिकल बात है जो दिखावा और दिल में अंदर जो है, I think you're still beautiful और, so I'd like to sing this song for you. Thank you. आई मैं तो आई नजारों के अंजाने एक जहां से लाई मैं तो लाई बहर के अफसाने भी वहां से ना ना मुझे चूना ना दूर ही रहना परी हूं मैं परी हूं मैं आए कोई मेरे पनाहों में ले जाए यह नजारे देखे कोई मेरे निगाहों में पहचाने यह इशारे ना ना मुझे चूना ना दूर ही रहना परी हूं मैं परी हूं मैं मुझे ना चूना परी हूं मैं परी हूं मैं परी हूं मैं जो नूर है मेरा ही सरूर है औहों आखों में कुरूर है खाओ का कुसर है कोई तो ऐसा हो आके जो मेरा दिल ले जाए त्री शक्ती के अगले एपिसोड में मैं समीक्षा हाजिर होंगी हिम्मत की एक और दास्तान एक और महमान के साथ तब तक के लिए खुश रहिए और खुशिया बाती है शुक्राद में लाई मैं तु लाई बहारों की एफसाने भीवाहां से ना न मुझे छून न दूर ही रहना परी हुँ मैं परी हुँ मैं मुझे न चूना मुझे अचावी पॉटिव होना ताल 2005 में पता चला जब मैं तीन मैने गरबवती थी और मुझे जबरदती चौटी बार अबर्चन के लिए ले जाया जाए जब आपका एबोर्शन हो रहा था वो वक्त आपके लिए कितना मश्किल था मुझे मांतिक प्रताटन की वज़े तो माने अपनी आपको भी मार डाला था जब आपके लिए तो भी बोलो कि अगर तुमके हाथ में हत्या करना है तो तुम बाहर जाके करो यह घर में मत किया घरू कर दो कर दो